गुड्डू गुड्डू आगे मत जा, आगे चीलों का बसेरा है, आगे तू जाएगा तो चील तुझे पकड़ लेंगी। यहीं से वापस आ जा, तू मेरी बात सुनता नहीं है। गुड्डू आ जा, नहीं तो मम्मा तुझे बहुत डांटेंगी।
नहीं नहीं दीदी, आज मैं नहीं आने वाला। आज तो मैंने कल्लू से शर्त लगाई है, जो जीतेगा उसे सेब मिलेगा। मैं नहीं आऊँगा अभी।
चील का नाम सुनते ही कल्लू तो वापस लौट आता है, लेकिन गुड्डू तो आगे उड़े ही जा रहा था। वह तो उड़ते उड़ते चील के इलाके में पहुंच जाता है। पीछे से एक चील आके उसे पकड़ लेती है।
अरे वाह वाह वाह, आज तो मज़ा ही आ जाएगा। आज तो मेरा शिकार खुद चल के मेरे पास आया है, इसे मैं चाव से खाऊंगा, मज़ा ही आ गया। दीदी ने मुझे मना किया था कि आगे मत जाना, लेकिन मैंने भी दीदी की एक ना सुनी, अब फंस गया ना। लगता है ये चील मुझे आज खा ही जाएगा।
इधर चील उसे मार के खा जाती है। अरे अरे ये क्या, ये तो सपना था। अच्छा हुआ गुड्डू तो सो रहा है, ये तो मैं सपना देख रही थी। उन दोनों बच्चों की मम्मा टूनी चिड़िया भोजन लेने गई हुई थी। वह भोजन लेके आ ही रही थी, उसे बहुत शरीर में थकावट हो रही थी। वह अच्छे से उड़ भी नहीं पा रही थी। वह एक पेड़ पर आके बैठ जाती है। पता नहीं आज मुझे थका थका गिरावट क्यों हो रही है, मुझे चक्कर भी आ रहे हैं। आज तक तो ऐसा नहीं हुआ। एक काम करती हूँ, आज मुझे भोजन तो मिल गया है, मैं इसी को लेके अपने घर लौट जाती हूँ। एक काम करती हूँ, कल जब मैं ठीक हो जाऊँगी तो कल मीठे मीठे फल लेके आऊँगी अपने बच्चों के लिए। ये सोचकर टूनी चिड़िया अपने घर की तरफ निकलती है। वह जैसे तैसे अपने घोंसले तक आती है और घोंसले में आके सीधा गिर जाती है। देखो गुड्डू, तुम शरारत मत किया करो, देखो मम्मा कितनी थकी हुई हैं और गुस्से में वो हमसे बात भी नहीं कर रही हैं। मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि शोर मत मचाया करो। टूनी चिड़िया तो अपने बच्चों से बहुत बातें करना चाह रही थी, पर उसकी तबीयत उसे साथ नहीं दे रही थी। वह तो उसकी सांस तो रुक जाती है और वह मर जाती है। मम्मा मम्मा हमसे बातें करो, उठो ना। मम्मा आप उठते क्यों नहीं? अगर आप मुझसे नाराज़ हैं तो मुझे माफ़ कर दो, मैं फिर कभी शोर नहीं मचाऊंगा माँ। प्लीज़ मम्मा उठो ना। अरे गुड्डू, ऐसा भी तो हो सकता है मम्मा हमसे किसी और बात पे नाराज़ हों। अब बात ना कर रही हूँ और आते ही लेट गई। नहीं नहीं दीदी, ऐसा भी तो हो सकता है नाराज़ ना हो और उन्हें नींद बहुत आ रही होगी, वो सो गई होंगी। वह दोनों छोटे बच्चे अपनी बुद्धि के अनुसार बातें किए जा रहे थे, पर वह दोनों बच्चे कहाँ जानते थे कि उनकी मम्मा तो इस दुनिया में नहीं रही। उनकी मम्मा उन्हें छोड़ के जा चुकी हैं। अब वह दोनों तो अनाथ हो गए हैं।
चलो एक काम करते हैं, मम्मा सो गई हैं, हम भी इनके साथ सो जाते हैं। ऐसे दोनों बच्चे अपनी मम्मा के पास सो जाते हैं। सुबह हो जाती है, उनके दरवाजे पे दस्तक होती है। गुड्डू देखो, दरवाज़ा खोलो, गेट पे कोई है। दरवाज़ा, गुड्डू जब दरवाज़ा खोलता है तो देखते हैं डग्गू कबूतर उनके घर आता है।
अरे बच्चों, आज टूनी नहीं उठी अभी तक क्या? आज हमें
दूसरे जंगल भोजन लेने जाना था। वो कबूतर अंकल, कल तो हमारी मम्मा भोजन लाते ही घर आते ही सो गई और अभी तक सो ही रही हैं और उन्होंने हमसे आके बात भी नहीं की, वह तो अभी तक सो रही हैं। लगता है मम्मा हमसे नाराज़ हैं, इसलिए हमसे बात नहीं कर रही। ऐसे डग्गू कबूतर टूनी के पास आता है और जैसे ही वह उसे देखता है वह समझ जाता है कि टूनी अब इस दुनिया में नहीं रही, वह इसलिए बच्चों से बात नहीं कर रही। ये क्या हुआ अंकल, आप रो क्यों रहे हैं? वह डग्गू कबूतर बेचारा क्या बताता बच्चों को कि उसकी मम्मा तो मर चुकी हैं, अब कभी लौट के नहीं आएंगी। तभी वहाँ पर कालू कौवा भी आ जाता है।
अरे अरे डग्गू भैया, क्यों रो रहे हो, क्या बात हो गई? कल्लू कल्लू टूनी मर गई, क्या तुम जानते हो? उसके छोटे छोटे बच्चे उसे पुकार रहे हैं। ये दोनों बच्चे तो अब अनाथ हो गए हैं और ये नन्हे नन्हे बच्चे तो एक दिन भी अपना गुजारा नहीं कर सकते, ये कैसे रहेंगे अपनी माँ के बगैर? इसलिए हमें ही इनका कुछ करना होगा। अरे अरे डग्गू भाई, ये तो एक चिड़िया के बच्चे हैं, एक चिड़िया ही इन्हें पाल सकती है, हम इन्हें भला कहाँ पाल सकते। वैसे मैं एक चिड़िया को जानता हूँ, उसका नाम रानी है। हम उसके पास इन बच्चों को लेके जाएंगे, क्या पता वह उसे पाल ले। वह नदी के पार रहती है, क्यों ना हम इन दोनों बच्चों को वहीं छोड़ आएं।
अरे नहीं नहीं अंकल, हम कहीं नहीं जाएंगे इस घर को छोड़ के। हमें मम्मा ने घर से बाहर जाने को मना किया है, अगर हम घर से बाहर गए तो उठकर मम्मा हमें बहुत डांटेगी।
अरे बच्चों, तुम्हारी मम्मा कुछ ज़्यादा ही नाराज़ हो गई है, तुम अगर कुछ दिनों के लिए उनसे दूर जाओगे तो उनका गुस्सा शांत हो जाएगा,
फिर आपसे वह बात करने लग जाएंगी। ये सुन के दोनों बच्चे रोने लगते हैं।
अरे मम्मा, हमने इतनी बड़ी भी गलती नहीं की थी, हम तो बस खेल के शोर मचा रहे थे। आप हमसे इतना नाराज़ हो जाओगी कि हमसे बात भी नहीं करोगी।
कालू अंकल, अगर मम्मा हमारी ऐसे ही मानेंगी तो हम चलने को तैयार हैं। ऐसे कल्लू कौवा और डग्गू कबूतर उन दोनों बच्चों को लेके नदी के उस पार निकलते हैं और एक पेड़ पे जाके बैठ जाते हैं। तब कल्लू कौवा कहता है,
देखो डग्गू, ये उस तरफ देखो, वहाँ पे है उस चिड़िया का घर। पर कल्लू एक बात बताओ, जब वह चिड़िया इन दोनों बच्चों को देखेगी, अनजान बच्चों को देखेगी, तो क्या सोचेगी? अरे डग्गू, इन बच्चों को अगर कोई पाल सकता है तो वह एक चिड़िया ही पाल सकती है। वह चिड़िया ही इसे पाल सकती है। अगर ये बच्चे हम पालेंगे तो ये बच्चे मर भी सकते हैं।
ऐसे कह के उन छोटे छोटे बच्चों को चिड़िया के घर में छोड़ आते हैं। तभी वहाँ पर रानू चिड़िया भी आ जाती है। वह चिड़िया तो उन दोनों बच्चों को देख के हैरान हो जाती है। अरे अरे बच्चों, तुम यहाँ कैसे? तुम कौन हो और मेरे घर में क्या कर रही हो? तुम्हें पता नहीं क्या किसी के घर में ऐसे घुसना गलत बात होती है। अरे अरे आंटी, आप इतना नाराज़ ना होएं, हम टूनी चिड़िया के बच्चे हैं। वो हमसे कल बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गई हैं, वो हमसे बात तक नहीं कर रही हैं आंटी। वह कल जब भोजन लेके आई तब से वह सो गई और अभी तक सो रही हैं, हमसे बात तक नहीं कर रही हैं वो। और हाँ आंटी, कबूतर अंकल और कौवा अंकल कह रहे थे अगर हम अपनी मम्मा से कुछ दिन दूर रहेंगे तो उनका गुस्सा शांत हो जाएगा और वे हमसे बात करने लगेंगी। ये सब सुन के वह चिड़िया सब जान जाती है कि उनकी मम्मा तो मर चुकी है, अब इस दुनिया में नहीं रही, इसलिए कौवा और कबूतर इन दोनों बच्चों को मेरे पास छोड़ के गए हैं। तब वह चिड़िया उन बच्चों से कहती है, बच्चों जब तक आपकी मम्मा आपसे नाराज़ है आप यहाँ आराम से रह सकते हो और तुम आज से मेरे ही बच्चे हो। और मैं तुमसे वादा करती हूँ बच्चों, मैं तुम्हें कभी भी तुम्हारी माँ की कमी महसूस नहीं होने दूँगी। ऐसे वह चिड़िया उन दोनों बच्चों को भोजन देती है और अपनी बेटी की तरह ही उन दोनों बच्चों को प्यार करती है। ऐसे वह दोनों बच्चे उस चिड़िया के साथ खुशी-खुशी रहने लगते हैं।